चरण को धनिये ना छुड़ाइयो किन, लाख तले लालेड़िया मेरे जीव के यही जीवन, मेरे जीव के यही जीवन।
लाख तली लालेड़ियाँ जीव के ही जीवन, जीव के ही जीवन। ए प्रगट बानी कही प्रकाश की, श्री इंद्रावती चरने लागे जी। सो लाभ लेवे दोनों ठौर को, जाकी वासना इत जागे जी, जाकी वासना इत जागे जी।
जाके वासना हित
बेहद वाणी बेहद के साथी सुनो।
प्रणाम। आप धामधनी अक्षरातीत श्री राज्य महाराज और धामधनी के अति प्यारे प्राणाधार सुंदर साथ जी, प्यारे साथियों, सज्जनों, माताएं, बहनें, भाई बहन, सायंकाल की आखिरी सभा है। सुंदर साथ को पूज्य स्वामी जी ने पाताल से लेकर के परमधाम की मर्म बातें, जो गुज्ज बातें थी, लूले को क्या करना है, अंधे को क्या करना है, बहरे को कैसे सुनना है, सारे के सारे तरीके बताए। भोजन करवा दिया, हम मुखवास खिलाएंगे, समझ गए। अब ये जो बानी है ये कोई भागवत कथा नहीं है, ये सत्यनारायण की कथा नहीं है, ये दुनिया की कोई पोथी नहीं है। वाणी के अंदर आप स्वामी श्री प्राणनाथ धामधनी ने आकर के इंद्रावती आत्म के माध्यम से लिखवाया है। नथी कथा ये दंतनी, नथी कथा ये दंतनी, सतवाणी ये वाक, कि स्वयं अक्षरातीत पूर्ण ब्रह्म परमात्मा जो ना कभी पहले इस सृष्टि में आए थे, ना कभी ये ब्रह्मांड के बाद आने वाले हैं। दुनिया कहती थी आवसी धनी धनी रे, सब कोई कहते आगमी करते पुकार, कि हिंदू भाई शास्त्र के आधार पर कहते थे ने कलंक हो उतार उतरसी महाबली अवतार, कि संसार के अंदर परम शांति स्थाप, स्थापना करने के लिए महाबली का आगमन होगा।
कते पक्ष कुरान की आयतें भी पुकार रही थी। ईसा अल्लाह आवसी कहे किताब फिरंगन, ईशारु अल्लाह का आगमन कल के रोज होगा। ये कुरान पाक की आयतें पुकार रही थी, संतों की वाणियां पुकार रही थी। और सत्य की खोज में इस सृष्टि के अंदर मानव यत्र तत्र भ्रमण कर रहा था कि संसार का सुख संसार के साधनों में नहीं है, परम शांति में है। पर परम शांति है कहां, कहां मिलेगी? दुनिया ने समुद्र के तलिए जाकर के मोती निकाले, पर वहां भी शांति मिली नहीं है। आसमान में जाकर के चंद्रमा पर चले गए और वहां से मिट्टी उठा लाए, फिर भी शांति का स्रोत खुला नहीं। और ऐसे हलाहल कलयुग के अंदर आप श्री प्राणनाथ जी ने आकर के दुनिया को कह दिया कि सुनियो दुनिया आखिरी भाग बड़ो है, तुम जो कबू कानो ना सुने। दुनिया में आकर के कह दिया दुनिया वालों कि अब तुम्हारे लिए तौबा के द्वार खुल गए हैं, शांति का मार्ग खुल चुका है, जिसके लिए सारी दुनिया पुकार रही थी। इंद्रावती के आत्म बेहद वाणी, और बेहद वाणी के अंदर ये प्रबोध है, शांति का संदेश है, ये खबर है कि बेहद के साथी सुनो। कबीर की वाणी कहती है, हद चले सो मानवा। यहां अलग बात बताई है, पर वाणी के अंदर बेहद चले सो साध कहा है, पर वाणी कह रहे कि बेहद के साथ ही सुनो। सुंदर साथ को बेहद के साथ ही क्यों कहा गया? ध्यान से, निंद्रा तो आएगी भाई। हाँ हाँ, कि शरीर है, माया का शरीर है, और इसके अंदर माया का प्रकोप होगा, आत्मा के अंदर तो होने वाला नहीं है। इसलिए माया कहती है सो जाने, अभी अगर ये ट्रीटमेंट हो गया तो फिर हमारे हाथ में कुछ आने वाला नहीं है। सो जाने, अंदर से आवाज आती है, अरे कहाँ ये संतों के चक्कर में फंस गए, कब बंद करें। हाँ, पर ये भवरोग टालने का ज्ञान है। कौन सा रोग? भवरोग। हम लोग सब आत्मा रोगी है, ऐसे रोगी है, आत्मा रोगी है, ट्रीटमेंट कर करके थक गए। कभी पूज्य स्वामी जी बता रहे ने कितने उपवास करके थक गए, कुछ नहीं हुआ। कभी सुंदरियां चढ़ा चढ़ा के थक गए, कभी बंगड़ियां चढ़ा चढ़ा, कंगन चढ़ाए, सब कर लिया। कभी प्रयास, बहुत प्रयास किया, कभी ऐसा विचार किया तो पावागढ़ चले गए, अगर न विचार ऐसा हुआ तो कासला में दशा माँ के पास चले गए, अगर विचार, विचार आया तो भमरिया भाला वाले के बाबा के पास चले गए। तो वही भी बोलते हैं। फिर रामदेव बाबा बोलते हैं, भक्ति करो तो हरजी अगम भेद जानो रे। कहे हरजी तुझे भी सत्यना द्वार अगर जानवा होय तो અગમની સત્યની વાતોને જાણવી પડશે, પરમ સત્યના સ્વરૂપને ઓળખવું પડશે। तो सत्यनु स्वरूप कोने के वाय किसको बोला जाता है कि ह-, भक्ति करवी रे हरजी अगम भेद जानो रे। ये खाली मैं त्रिशूल वाला मेरा स्वरूप की भक्ति करोगे तो भक्ति होने वाले नहीं है। अगम के भेदों को जान के भक्ति करनी। अब अगम भेद क्या है ये वो बता सके नहीं, पर बानी कह रही कि बेहद के साथी, सुंदर साथ को बेहद के साथी क्यों कहा गया? क्योंकि अभी पूज्य स्वामी जी ने बताया कि बेहद में जो खेलने वाले थे, कहां खेले? बेहद में। क्योंकि संसार में ओळखाण तो देनी है और उससे पहले कोई बेहद में गए नहीं। <laughs> इसलिए धामधनी अक्षरातीत ने इंद्रावती माध्यम आत्म के माध्यम से बता दिया, बेहद के साथी यानी दूसरे नहीं, <laughs> साथी। पर साथी किसके? रात्रि है ना, चिंता मत करिएगा। बोलो श्री प्राणनाथ। जागने का प्रयास कीजिए। बेहद के साथी कहने वाले अक्षरातीत, अक्षरातीत राज्य है श्री प्राणनाथ जी। और कह किसको रहे? हम सब सुंदर है। और जो, जो सुन रहे वो सोए हैं, और जो बानी में आकर के बोल रहे वो जागृत है। जो जागृत है वही तो जगाएंगे ना। हम लोग सब माइक के जैसे हैं। अंदर बानी में आकर के मूल स्वरूप केवल जागृत है, बाकी हम सब सोए, परात्म से भी सोए हैं और आत्म से भी सोए हैं। आत्म से कोई कोई विरला राज्य के स्वरूप को दिल में बसा लिया, वो केवल आत्म से जागृत होता है, परात्म से नहीं। परात्म से तो तब जागेंगे पोढ़े भेले और जागसी भेले, मूल स्वरूप का हुक्म होगा तो परात्म से जागृत होगी। अभी जो जागृति हो रही है ज्ञान के माध्यम से मूल स्वरूप के श्रृंगार को और लीला को दिल में बसाएंगे तो हमारी आत्मा जागृत होगी। तो इसीलिए ट्रीटमेंट कर रहे राज्य, क्या कर रहे? <laughs> ट्रीटमेंट, ताकि जागृत हो जाए और सुंदर साथ को धाम याद आ जाए। धाम याद दिलाने के लिए बेहद के साथी सुनो, क्या सुनो?
बोली बेहद वाणी।
हद की बात नहीं। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को कहा था, अर्जुन के संसार के अंदर दो प्रकार का ज्ञान है, एक तो पराविद्या विद्या का ज्ञान और दूसरा अपराविद्या। पराविद्या वो है जो निराकार के पार का संदेश दे, और अपरा यानी इस संसार का ज्ञान दे, नॉलेज दे। और गीता के अंदर भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को भक्ति योग, कर्म योग, ज्ञान योग और भक्ति योग उसका भी ज्ञान दिया और बता दिया कि भाई कर्मयोग तभी तेरा सिद्ध होगा जब तू परमार्थ के लिए कार्य करेगा। काम तो करेगा पर उसमें आशा रखने की निस्वार्थ भावना होगी तो तू कर्म का योगी कहलाएगा। ज्ञान योगी यानी ऐसा ज्ञान एकत्रित करना जो ब्रह्म की पहचान करा दे। संक्षिप्त में व्याख्या है। भक्ति योग इस प्रकार तू प्रार्थना करना परमात्मा को जो उन तक पहुंच जाए। पर हम लोग बोलते रहे, गीता बोलती रह गई, पर प्यारे साथियों उस योग तक कोई भी पहुंच सका नहीं। भक्ति योग की सच्ची व्याख्या पूज्य स्वामी जी ने बताई। और इस वाणी के अंदर प्यारे सुंदर साथ जी बेहद की वाणी जो बता रहे निराकार के ज्ञ-, निराकार का ज्ञान, तो ये क्या है जरा सुनना।
बड़े बड़े रे हो गए।
चौपाई से बताना चाहता हूं ताकि सुंदर साथ को प्रमाणित हो जाए कि इस बेहद की वाणी को सुनने के लिए बड़ों बड़ों ने प्रयास किया है। आम मनुष्य की बात नहीं है, कोई ऋषि मुनियों की बात नहीं है, बड़े बड़े। अब बड़े बड़े तो ये समझ लेना कि जो सुंदर साथ है वो भी जानते हैं, जो हमारे भक्तजन हरिभक्त है वो भी जानते हैं कि त्रिभुवन के अंदर सर्वश्रेष्ठ और बड़े कहे गए हैं तो त्रिदेवा है। कौन है? त्रिदेवा, ब्रह्मा विष्णु महेश। तो कि भाई बड़े बड़े हो गए, संसार के बड़े हैं तो खड़ दर्शनी वेदांती, और दुनिया में बड़े हैं तो ब्रह्मा विष्णु महेश। प्यारे सुंदर साथ जी, नहीं तो संसार में खड़ दर्शनी वेदांती आए, पर एक दिन क्या हुआ, भगवान भोलेनाथ को बहुत चिंता हुई कि हम कब तक संसार के अंदर ये भ्रमण करते रहेंगे, कब तक ये योग साधना लगाते रहेंगे, तब जब तक पार का कोई संदेशा ज्ञान हमारे पास नहीं होगा तब तक हम संसार के अंदर भ्रमण करते रहेंगे। ऐसे समय व्यतीत हो जाएगा। बड़े परेशान हो गए भगवान भोलेनाथ देवाधिदेव, और विचार करके सोचा मन में, और सोचा कि भाई हमारे साथ तीन लोग बड़े हैं, <laughs> विष्णु भगवान से क्यों ना पूछा जाए। और कैलाश छोड़ करके महादेव निकले और सीधे वैकुंठ में गए और क्या पूछने लगे,
पूछे बेहद वाणी।
बेहद वाणी आ तो धन्य भाग है, धन धन सखी मेरा सोई रे दिल। वो तो इंद्रावती आत्म के दिल की व्याख्या है। आज हम सब सुंदर साथ को कहना पड़ेगा कि आज हम धन धन है, क्योंकि पूज्य स्वामी जी के मुखारबिंद से वाणी सुनने मिली और राज्य की वाणी का गुंजायमान हमारी धरती पर हुआ। झंडो गाड़ियो प्रेम को सहु दिस पियु पियु होए, ना जाने इन झुंड में कौन सुहागन होए। सुंदर साथ तो महादेव जो थे वो हिमालय छोड़ करके बैकुंठ में पहुंचे और जा करके विष्णु भगवान को हाथ जोड़कर कहने लगे, कहे विष्णु भगवान, हे नारायण, मेरा कोई प्रश्न है, उसका आप उत्तर दीजिए। मैं साधना में ढूंढने का प्रयास तो किया है पर मुझे उसका उत्तर नहीं मिला। तो विष्णु भगवान के पास गए और क्या कहा, जरा सुनना।
कोट ब्रह्मांड जो हो गए।
क्या प्रश्न किया कि हे नारायण, करोड़ों ब्रह्मांड हो गए, एक दो की बात नहीं, कितने हो गए? कोटि। अपन को तो एक दो कलाक हुए यहां बैठे, हाँ <laughs> यहां करोड़ों ब्रह्मांड की बात चल रही। विष्णु भगवान को कहते कि करोड़ों ब्रह्मांड हो चुके। फिर क्या हुआ?
तित काहू ना सुनी।
महादेव को विष्णु भगवान कहते कि भाई सब पूछने का प्रयास करना, बेहद की बात पूछने का नहीं। बैकुंठ में जाना है तुरंत एंट्री मिल जाएगी। स्वर्ग की बात कहो तो हम सारी बातें बता देंगे, ब्रह्मांड का एक एक कण की गिनती करना हम तुरंत कर देंगे, पर आप बेहद की बात मत पूछना कृपया करके। बोले क्यों? एक दो युग की बात नहीं, करोड़ों ब्रह्मांड हो गए, पर आज तक ना किसी ने सुना है ना किसी ने सुनाया है, इसलिए कृपया करके ये मत पूछना।
खोज खोज खोजी थके।
और मैं क्या बताऊं, लोग खोजते खोजते कभी कभी तो बैकुंठ तक पहुंच जाते थे <laughs> और यही बेहद के परे के मुझे पकड़ लेते थे। ऐसी व्याख्या नहीं है, पर समझाने के लिए बताता हूं कि खोज खोज बड़े बड़े ऋषि मुनियों की समाधियां थी, वो विफल हो गए, थक गए। कोई हेम गले अग्नि जले भैरव करवट ले, खसम को पावे नहीं हाय हाय, तिल तिल कटावे दे। हिमालय में जाकर के अपने हिमालय हाड़ गला दिया। फिर भी इसका पुरवार किया है ब्रह्मवाणी ने कि नहीं मिले। यहां नारायण कह रहे महादेव पार के वचन मुझे मत पूछो, करोड़ों ब्रह्मांड हो चुके पर ना किसी ने सुना है सुनाया है, ना किसी ने सुना है।
ए तो अगम अगाध।
वो तो अगम अक्षरात परतः पर शास्त्र कहते।
क्या कहा? अक्षरात परतः परमात्मा कहाँ है? वेद कहते हैं तमसः परस्तात्। वेदों को पूछा गया परमात्मा का स्वरूप कैसा है, कहाँ है? तो कि अंधकार भरी प्रकृति से वो परे है। पर कैसा है तो कि हम बता सकते हैं। पूज्य स्वामी जी ने दोपहर की चर्चा में बताया, वेद अथर्वन सबको सारे कलयुग को उतारे पार। बताया जब सास-, सारे शास्त्र मौन हो चुके थे तब जाकर के परमात्मा की वाणी आई। अरे क्या बताया जरा सुनो।
एक शब्द के कारणे।
तो नारायण ने, जो महादेव सामने बैठे हैं, विष्णु भगवान बता रहे कि महादेव, बेहद की बात सुन, सुनने के लिए लक्ष्मी जी ने जिद किया था और मुझे कहा था कि आप तो हजारों साल की समाधि लगाते हैं, तो बताइए ब्रह्मांड के परे क्या है? तमस भरी प्रकृति से परे कौन सा लोक आया है, कौन सी शक्ति आई है जो देवादि सारे देवतागण अपन की भक्ति करते हैं और अपन ब्रह्मा विष्णु महेश इससे परे खोज नहीं सकते क्या? और मेरे घर से यह प्रश्न उठा था, लक्ष्मी जी ने पूछा था मुझे कि हे नारायण, देवी देवता आपकी भक्ति करते हैं तो क्या आप नहीं जानते हैं ब्रह्मांड को बनाने वाले कौन हैं, वो कहां रहते हैं, उनका नाम कैसा है? तब जाकर के नारायण मां लक्ष्मी को बता देते हैं कि मैं तब एक शब्द भी बोल पाया नहीं था। और सुंदर साथ जी, आज ब्रह्मवाणी ने आकर के संसार में आघोष कर दिया कि सुंदर साथ, ये बात कहाँ की है? स्वर्ग की बात नहीं है, वैकुंठ की बात नहीं है। स्वर्ग तो महाप्रलय में नाश हो जाएगा, वैकुंठ का भी विनाश हो जाएगा, ये भागवत में लिखा हुआ है। महाप्रलय जब आएगा तो स्वर्ग वैकुंठ नहीं बचेगा, निराकार भी नहीं बचेगा। तब हमारे आत्मा और परमात्मा का ठिकाना कहां रहेगा? तब जाकर के शास्त्रों ने कहा है दिव्य ब्रह्मपुर ऐसो व्योमन आत्मा प्रतिष्ठित है, कि ब्रह्मलोक में ही आत्मा और परमात्मा का वास है और ब्रह्मलोक की प्राप्ति करनी पड़ेगी। पर हम लोग सुंदर साथ धर्म प्रेमी सज्जन भजन भक्ति तो करते रहते, आते और जाते हैं, क्योंकि संसार के चक्र में घूमते रहते हैं, पर कभी ये नहीं सोचते हैं कि करोड़ों साल से हम करोड़ों वर्षों से इस संसार का चक्र में चलते आए हैं, ना जाने यह कौन से नंबर का पड़ाव है, हम नहीं जानते हैं। ये तो परमात्मा की कृपा हुई कि चुनाव कर लिया। ये तो पाकती मुदत जिसको बोलते हैं, जैसे पाक जो पक जाता है खेतों में से पाक को उठा के कहाँ लेता है, ले आते हैं हम घर में, और जो थोता थोते को कहाँ रख देते हैं? खेत में। हमारी भी पाकती मुदत है। कौन सी मुदत है? पाकती मुदत है।
प्यारे साथियों, अभी भी अगर वक्त आखिरत का है, समय नहीं है, इसलिए राज्य का आदेश, कारज कारण ये सो कार्यक्रम की जो महायात्रा प्रारंभ हुई है, तो झाजी बात तो ना बताऊं, पर एक दृष्टांत देकर के मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। जब प्रजापति ब्रह्मा के पास देव, दानव और मानव गए थे, प्रजापति ब्रह्मा को कहा था कि देव हमको ज्ञान दो, विद्या दो। तो देवता को कहा था कि भाई सौ साल तक तप करो और बाद में ज्ञान मिलेगा। मानवों को भी वही कहा, दानवों भी वही कहा। तो आखिर में देवता को भी एक शब्द भी नहीं दिया। प्रजापति ब्रह्मा ने खाली द अक्षर दिया था। तो देवगणों ये द अक्षर ले जाओ। उन्होंने प्रश्न किया कि द अक्षर से हम क्या समझे, तो कि ध्यान में देखना, अभी स्वामी जी बता रहे थे ना, <laughs> ध्यान में देखना तो ऑटोमेटिक उसका उत्तर मिल जाएगा। सच्चा ध्यान किया होगा तो मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। तो देवताओं ने द अक्षर ले गए, ध्यान किया तो अंदर से आवाज आई, कहे देवगणों इंद्रिय दमन करो, दमन करो। क्या करो? <laughs> दमन करो। वही अक्षर दानव ले गए। तो दानवों ने भी ध्यान किया और उसी अक्षर को देखा साधना अवस्था में, समाधि अवस्था में, तो अंदर से आवाज आई, उनको अलग ज्ञान मिला कि दानवों दया करो। क्या करो? दया करो। और मानवों ने भी सौ साल तप करने के बाद उनको भी एक ही अक्षर दिया, द, और उसी अक्षर से उन्होंने भी ध्यान किया तो इंद्रिय दमन का ज्ञान मिला देवताओं को, और दया का ज्ञान मिला किसको मिला? दानवों को। और मानवों को दान करो। दान केवल पैसे का दान नहीं होता, ज्ञान दान होता है, विचारों का दान होता है, धन का दान होता है। कहने का अर्थ है कि कलयुग आने वाला है। कलयुग के अंदर त्याग पूर्वक तेन तक्तेन भुंजिता, त्याग पूर्वक जीवन जीना। इसलिए सुंदर साथ, कहीं भी भक्ति भाव में हम जाते हैं, मन को अड़ग रखना चाहिए, स्थिर रखना चाहिए। भजन भक्ति में हम जाते हैं, कभी-कभी तो सो जाते हैं, पता भी नहीं चलता है कि हम गए थे क्या और लाए क्या। कोई पूछे कि पूछे स्वामी जी आए थे सरसावा से, अरे चर्चा तो बढ़िया सुनाई थी, हमको सुना दो, तो के पता है नहीं। स्थिति क्यों बनती है आपको मैं बताऊं। एक बार क्या हुआ, एक सेठ थे, यहां कोई सेठ होंगे तो माफ करना आप जी, बोलो श्री।
एक सेठ जी थे, वो कभी भक्ति ना करे। उनकी जो पत्नी थी साहब, वो एक्सपर्ट थी, बड़ी बुद्धिमान थी। वो कह रहे सेठ जी तू गंगा नहीं जाता, जमुना नहीं जाता, यहाँ से सौ किलोमीटर नहीं जाता, अपने गांव में मोहल्ले में कोई संत आए हैं, कोई कथा हो रही, परमात्मा ने जाकर के एक घंटा तो दे उसमें कि संसार का धन ना किसी के साथ आया है ना आने वाला है, कुछ ना जाएगा, कम से कम कथा में जाके भेंट भेंट, तेरा कल्याण होगा, मेरा कल्याण हो जाएगा, तू कहाँ रहेगा। <laughs> बात तो सही है, सेठ की बुद्धि में उतरी बात। हाँ, चौगड़िया पकड़ में आ गया, टावर रेंज में था, <laughs> बात पकड़ में आई तो उनका बात तो सही है, अगर सेठानी गई, क्योंकि संसार छोड़ के सबको जाना पड़ेगा, सेठानी फिर से सेठ बन गए ना, सेठ का नंबर तो क्या गड़बड़ है, तो क्या क्या करें, तो क्या जाना चाहिए भक्ति भजन में। तो गए, तो अब सेठ आए तो श्रोता ने कहा सेठ जी मर जाए कभी भजन में ना आवे, आ जाके आइए आइए स्थान दिया साहब। उस जमाने में, अभी तो गादला धन्य भाग है, हम लोग बैठे वनों में जाकर के सत्संग सुनते तो पता चल जाता। उन्होंने कहा कच्ची लिपाई का समय था उस जमाने में, चद्दर बिछाई हुई थी, बिठाए, सेठ जी बैठिए बैठिए बैठिए। सेठ लाड लड्डू का भोजन धमधमा के आए थे। हाँ आए गले तक दस बार रोटियों का उपाड़ा किया था, बरोबर छप्पन प्रकार के व्यंजन का उपाड़ा किया और कथा में बैठ, अब भोजन उतरा भजन उतरे। <laughs> हाँ आए आइए आइए, इतना सुना बैठिए बस, उसके बाद सो गए साहब। <laughs> खराटा मारा, तीन घंटे की चर्चा खत्म हो गई, सब लोग चले गए, पर जिसकी चद्दर बिछी वो बैठा। बोले एक सेठ जी उठे तो तो जाऊं, उनका उठो सेठ जी मुझे तो जाना है, उठाए तो जाइए जाइए। बोले कथा पूरी हो गई? बोले हाँ। सेठानी ने पूछा घर में, आइए सेठ जी मान तो आप सत्संग में गए, उम्र बीत गई। बात तो सही है, लाइए कुछ। हाँ तीन शब्द मिले, कितने? तीन। क्या क्या सुना हो तो कौन सा मंत्र गुरु ने दिया? तो क्या हाँ, पहला मंत्र आइए, दूसरा मंत्र बैठिए, तीसरा जाइए। सेठानी बुद्धिमान, उनका इनका कभी भावना को ठेस पहुंचाना नहीं चाहिए, सेठानी जानती थी। उसने कहा ठीक है, खबरदार सोना मत। बोले नींद नहीं आती, कोड़िया मत बदलना, रटन करो। साहेब साढ़े बारह एक बजे नींद ना आवे तो रटन करे, आइए बैठिए जाइए। दो बजे भैया आइए, चोर आया। कौन आए? चोर टपके घर में। तो बेला नो क्रम चालतो तो आइए, बोले क्या कोई सगा के वहां तो नहीं घुस गया? तो फिर बोला बैठिए, एक हो गया काम। बोले अब तो पहचान लिया लग रहा कोई तो, तो जानने वाला, अब तो दोनों मुठ साहब भागे तो बोले जाइए। उन्होंने कहा अब तो कल तो हाथ कड़ी पड़ेगी, अब क्या करूं? बोले दूसरे घर से चुरा के लाए थे वो धर दिए सोना चांदी के आभूषण और प्रणाम कर दिया, बाप जी नाम मत लेना, बस ये जो था वो चढ़ा दिया। तो उन्होंने कहा सेठानी तो खर्राटा ला के सो रही थी लगा के। उन्होंने कहा सेठानी उठो उठो। बोले क्या हुआ? जल्दी मंत्र सिद्ध हो गया, मंत्र तुरंत सिद्ध हो गया। बोले कैसी? ये सेठानी समझ गए, अरे बावरा जिसकी कथा में गया था तो झूठे शब्द उठा लाया और सोना चांदी यहां गिरा दिए। अरे सच्चे शब्द उठा लाता तो काम क्रोध लोभ मोह मद ईर्षा ये चोर तेरे चरणों में वशीभूत हो जाते और जन्म मरण के चक्कर से तू छूट जाता। बोलो श्री। झूठे शब्द उठा लाने से संसार के शोर चोर होते हैं वो वशीभूत होते हैं, तो सच्चे शब्द लाने से क्या होता है? यहां तो कौन से शब्द है? अरे मैत्री को कहा था याज्ञवल्क्य ने। याज्ञवल्क्य ऋषि थे, वो आत्मबलिष्ठ थे, ध्यानी थे। उनको पू-, उनका विचार हुआ कि मुझे साधना करनी है और जंगल में जाना है, दूसरा धंधा नो करवा। तो कि मैत्री कहती कि तुम तार एक काम करो, घर में रहो और घर में रह के भजन करो। तो उन्होंने कहा कि हमको ब्रह्मज्ञान चाहिए। मैत्री ने कहा अगर कोई आपको ब्रह्मज्ञान दे दे तो आप क्या कर सकते हो, बदले में क्या करोगे? याज्ञवल्क्य कहते हैं मैत्री ये धरती के पत्थरों को मैं अपने योग बल से हीरा बना करके उसको गिफ्ट कर दूं, ब्रह्मज्ञान इतना सस्ता नहीं है। कबीर साहब ने कहा था एक दिन ऐसा आवे मेरी सजनी साहेब आवे, आपे आवे भाई रे, सर साटे सदगुरु मिले तो भी सस्ता सौदा जान। अगर एक हाथ में सर देना पड़े, दूसरे हाथ में कोई सदगुरु इस संसार में आकर के दिव्य ब्रह्मज्ञान के भेद समझा दे तो सर देना सस्ता पड़ जाएगा। और मेरे सुंदर साजी, ना तो हमको सर देना पड़ा, ना खोपड़ी के बाल देने पड़े, केवल दो घंटे देने पड़े। बोलो श्री। विचार कर, ए दया के सागर है, मेहर के सागर, क्यों मेहर मुझ पर भई एती है दिल में शक। क्यों धनी ने मेहर कर दिया भाई? सुंदर साथ विचार तो करो, पर घर के लोगों के ऊपर मेहर करते हैं। इस संबंधियों को सुख धनी ने दिया है, सुंदर साथ धाम के साथी है, इसलिए साथ करके प्रबोध किया है। धन्य भाग है सुंदर साथ जी, मेरा समय पूर्ण हुआ, इतना स्वीकार करें। प्रयास किया था कि बेहद की बात को कुछ ये, ये, ये वाणी जो है निराकार के पार की दौलत है, ये, ये अमृत वचन है, ये तो सागर है, गागर में सागर भरा है। कोई देव, कोई दानव, कोई मानव इसमें डूबेगा तो अपने जीवन को धन्य करेगा, करेगा और करेगा। बोलो श्री प्राणनाथ।